Hello everyone, welcome to this channel. कैसे हैं आप सब? होप आप सब अच्छे होंगे। सो गाइस, आज हम बात करने वाले हैं इस वक्त आपके माइंड में जो भी पर्सन चल रहे हैं राइट नाउ वो आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं। Timeless reading है, जब आप इसे देख रहे होंगे तभी आपसे रेजोनेट होगी। general reading है, जितने मैसेजेस रेजोनेट होने लीजिएगा, बाकी को स्किप कीजिएगा। सो, लेके प्रभु का नाम, जय Siya Ram. First message we have, I can't wait any more. So so अब ये वेट नहीं कर सकते, इनको जितना वेट करना था इन्होंने कर लिया, अब ये वेट नहीं कर सकते। बहुत जल्दी आपसे कनेक्ट करेंगे। Give me space in your heart. आपके हार्ट में स्पेस चाहते हैं कि आप इनको थोड़ी सी जगह दें, फिर ये भी अपनी थोड़ी सी जगह बना लें आपके हार्ट में। ऐसे जगह बनती है, इतनी मुश्किल से निकले हो ना और अभी फिर आ रहे हो। I can feel you everywhere, I can feel you everywhere. क्या भाई क्या कर रहे हो? हर जगह आप ही आप दिख रहे हो इनको भूत के जैसे। I am sorry, it was my fault. चलिए अपनी गलती स्वीकार कर रहे हैं, इनसे जो भी गलती हुई एक्सेप्ट कर रहे हैं। Forgive me please. Okay, दोनों ही कार्ड्स कन्फर्मेशंस। कन्फर्मेशन है कि, अ, आपके पर्सन को रिग्रेट है, दे आर वेरी सॉरी कि इन्होंने आपको हर्ट किया पास्ट में, इन्होंने ऐसे एक्शन लिए जिनको नहीं लेने थे। तो भाई देखो, ऐसा काम ही क्यों करते हो, बाद में सॉरी बोलना पड़े और फिर आपका ईगो हर्ट होगा, ईगो भी, ईगो को भी हर्ट नहीं करना चाहोगे तो ऐसा काम ही क्यों करते हो। प्लीज़ वेट फॉर मी। आपसे कह रहे हैं कि आप इनका वेट करें, खुद से वेट हो नहीं रहा, बट आपसे चाहते हैं कि आप वेट करें, क्योंकि आप वेट करते आए हैं, इनको पता है और आप और वेट कर लोगे। समथिंग यू हैव स्पेशल, कुछ है जो आप में बहुत ज़्यादा खास है। पता है क्या है? यही कि आप वेट कर लेते हो और ये वेट कर नहीं पाते। आई रियली नीड यू, इनको बहुत ज़रूरत है आपकी। I want take care of you, आपकी केयर करना चाहते हैं। सो आपकी केयर करना चाहते हैं। Okay, do you know how much I love you, do you know how much I want you. आपको पता है कि आपको कितना चाहते हैं? अरे इतना बता दिया, अभी भी पूछ ही रहे हो कितना चाहते हैं। I am waiting for right time. ये सिर्फ राइट टाइम का वेट कर रहे हैं, फिर खुद ही आगे बता देंगे कितना चाहते हैं। And next message we have, okay, you are my past life relation. So guys, भले इनको सोलमेट ट्विन फ्लेम जर्नी के बारे में ना पता हो, लेकिन इनको इतना तो आभास हो गया कि आपके साथ कोई सोल का कनेक्शन है। You know I can't live without you. आपको अच्छे से पता है कि आपके बिना नहीं रह सकते, नहीं रह सकते, तभी तो माफ़ी मांग रहे हैं, तभी तो वापस आने की सोच रहे हैं, क्योंकि इनको ये पता लग गया कि आप इनकी ज़रूरत है, आपके बिना ये नहीं रह सकते। और इनको जैसे फील हुआ है, आप दोनों के बीच जो डिस्टेंस आया ना, इस डिस्टेंस ने इस इंसान को फील करवाया है कि आप इनके लिए कितना वैल्यू रखते हैं, आप इनके लिए कितना ज़रूरी हैं। I am lucky because you are with me. देखिए, इनको एहसास हुआ है, आपकी वैल्यू इनको रियलाइज़ हुई है कि आप इनके लिए, अ, कितना ज़रूरी हैं। ये खुद को बहुत लकी फील करते हैं कि आप इनके साथ हैं। I am healing. सो आपके पर्सन की हीलिंग हो रही है, ये खुद को हील कर रहे हैं। सो, बहुत अच्छी बात है, अगर हील होके आपकी तरफ आते हैं तो फिर तो कोई इशू नहीं रहेगा। Everybody has an addiction, mine just happen to be you.
हर किसी का कोई ना कोई एडिक्शन ज़रूर होता है, आपका भी होगा, बट आपके पर्सन का एडिक्शन है आपका होना और ये आपके होकर रहेंगे, आप चाहें या ना चाहें। I can't stop myself for thinking about you. ये खुद को रोक नहीं पाते, सारा दिन आपके बारे में सोचते रहते हैं। ये ट्राई भी बहुत करते हैं कि आपके बारे में ना सोचे, इधर उधर अपना माइंड डिस्ट्रैक्ट करने की सोचते हैं, लेकिन होता नहीं है। I can't come back right now. इस वक्त हो सकता है सिचुएशन ऐसी है, इस वक्त हो सकता है ये कहीं स्टक है किसी सिचुएशन में या किसी कार्मिक पार्टनर के साथ, तो इस वक्त ये नहीं आ सकते। थोड़ा सा टाइम इनको और दीजिए और आप पेशेंस रखिए। प्लीज़ अंडरस्टैंड माई सिचुएशन. कोई ऐसी सिचुएशन है जिससे निकलना इतना ईजी नहीं है। सो, ये आपसे कह रहे हैं कि आप इनको अंडरस्टैंड करें। You are in my destiny. इनको पता है, इनको सब पता है कि आप इनकी डेस्टिनी हैं, आप इनकी डेस्टिनी में लिखे हैं। अभी कुछ और स्पेसिफिक मैसेज देख लेते हैं आपके पर्सन की तरफ से। ये जो मैसेजेस मैं निकाल रही हूँ लव ऑरेकल से, ये मैसेजेस मैं उन्हीं की ज़ुबानी ट्राई करूँगी। आपके पर्सन राइट नाउ अगर आपसे कुछ कहना चाहते तो क्या कहते? गाइस एनर्जीज़ को पिक कीजिएगा, नो मैटर आप लड़का हैं या लड़की, सो मैच्योरिटी के साथ मैसेज पिक कीजिएगा। सो मैंने फाइव कार्ड्स निकाले हैं। लेट मी चेक कि क्या मैसेज है इनमें आपके लिए स्पेसिफिक राइट नाउ. वो अगर वो आपसे कुछ कहते इस वक्त तो क्या कहते हैं? अच्छा जी, ये आपसे कहते हैं कि मैं कभी नहीं चाहता था कि तुम आ, हमारे बीच ये डिस्टेंस आए। मुझे गुड बाय के नाम से ही नफरत है। मैंने कभी नहीं चाहा कि तुमसे अलग होऊंगा, और अगर मैं तुमसे अलग हुआ तो वो मेरी मजबूरी थी। आज भी मैं बहुत कोशिश करता हूँ मूव ऑन करने की, मैंने बहुत कोशिश की है, आज मैं बहुत कोशिश करता हूँ मेरा माइंड डाइवर्ट करने की, बट वो नहीं होता। तुम्हारे साथ जुड़ी यादें मेरे को बहुत परेशान करती हैं। वो मुझे जैसे हर जगह तुम ही तुम दिखते हो। मैं भूल नहीं पा रहा हूँ तुम्हें, ना पास्ट की बातों को। और मुझे ऐसा फील होता है कि सिर्फ तुम ही हो जो मुझे इतना प्यार दे सकते हो, बस एक तुम ही हो जो मेरी केयर कर सकते हो, बस एक पूरी दुनिया में तुम ही हो जो मेरे लिए बने हो। यहाँ पे इतना तो मुझे एहसास हो गया कि हम दोनों का जो ये प्यार है, जो ये कनेक्शन है, ये रिश्ता, ये बहुत खूबसूरत है, ये सबसे अलग है, ये फीलिंग ही सबसे अलग है। और ये जो लव है ये ट्रू लव है, ये डिवाइन लव है। हर किसी को नसीब नहीं होता, मुझे नसीब हुआ। सो I am so lucky कि तुम मेरे साथ हो, I am so lucky कि तुमने मुझसे प्यार किया। बट आजकल तुम्हारे बिहेवियर से मुझे ऐसा लगता है कि शायद अब अब तुम्हें फ़र्क नहीं पड़ता मेरे होए होने या ना होने से। कहीं ना कहीं तुम मुझे भूल रहे हो, कहीं ना कहीं तुम मुझे इग्नोर कर रहे हो, विच इज़ बहुत हर्ट करता है मुझे, बहुत ज़्यादा हर्ट करता है। क्या तुम्हें एहसास भी है कि आज भी मैं तुम्हारा वेट कर रहा हूँ और तुम्हारे बिना मेरी लाइफ अधूरी है, इनकम्प्लीट है। ओके, सॉन्ग आया है जिए तो जिए कैसे बिन आपके।
लगता नहीं दिल कहीं बिन आपके। सो इनका दिल कहीं नहीं लगता अगर आप नहीं है ना। कैसे कहें बिना तेरे ज़िंदगी ये क्या होगी, जैसे कोई सज़ा कोई बदुआ होगी। आपके बिना जीना सज़ा हो गया, तेरे बिना जीना सज़ा हो गया। एक सॉन्ग में दूसरा सॉन्ग और आ गया। तू मुझे सोच कभी यही चाहत है मेरी, मैं तेरे प्यार का अरमां लिए बैठा हूँ। सो कहीं ना कहीं ये आपसे बहुत सी उम्मीदें लगाए बैठे हैं कि आप इनिशिएटिव लेंगे, आप इनसे आगे से होके कनेक्ट करेंगे। सो, उम्मीदें बहुत हैं, अरमान बहुत हैं जो आपसे जुड़े हुए हैं और आपके बिना बहुत अकेलापन ये फील कर पा रहे हैं। ओके, अभी मैं महादेव जी की तरफ से मैसेज देख लेती हूँ।
सो, ये मैसेज बताता है कि आपको प्रॉब्लम से ज़्यादा सॉल्यूशन पे ध्यान देना चाहिए। हो सकता है आपसे पास्ट में जो गलतियाँ हुई उसी को बार बार आप सोच रहे हो कि ये ऐसे गलती होगी मुझसे, ऐसे हो गई। अरे जो हो गया सो हो गया, अभी फोकस होना चाहिए आपका सॉल्यूशन पे। अगर सामने कोई प्रॉब्लम है तो उसका सॉल्यूशन पे ध्यान दें, ना कि उस प्रॉब्लम पे। सो, यहाँ पे नेगेटिविटी को छोड़ के आपको उसका सॉल्यूशन निकालना है नेगेटिव होने के बजाय। सो, यही महादेव जी आपसे कहना चाहते हैं कि राइट नाउ सॉल्यूशन पे ध्यान दीजिए बजाय प्रॉब्लम के। सो गाइस ये थी छोटी सी रीडिंग, होप आपसे रेजोनेट की है। अगर रेजोनेट की है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट करना ना भूलिए। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, अपना ख्याल रखें। जय सिया राम।